Hello everyone, welcome to my channel CAIIB WITH ASHOK. Friends, आज हम रूरल बैंकिंग के मॉड्यूल सी में चैप्टर नंबर 17 का पार्ट 4 करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये चैप्टर है आपका फाइनेंशियल इंक्लूजन, फाइनेंशियल एजुकेशन और साथ ही साथ में पॉवर्टी रिडक्शन प्रोग्राम जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या आरबीआई द्वारा चलाए गए हैं उसके बारे में। और इस लेक्चर में फ्रेंड्स हम डे एनआरएलएम को कवर करेंगे जो कि है Deen Dayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission. Okay, तो डे एनआरएलएम पूरा कवर करेंगे। The Ministry of Rural Development, Government of India has launched a new program known as National Rural Livelihood Mission NRLM by restructuring and replacing the Swarna Jayanti Gram Swarojgar Yojana SGSY scheme with effect from 1 अप्रैल 2013। तो मतलब पहले स्कीम का नाम था SGSY Swarna Jayanti Gram Swarojgar Yojana, ठीक है, उसका नाम बदला गया और नया नाम दिया गया national rural livelihood mission NRLM। ये काम कब किया गया था? 1 अप्रैल 2013 को। बाद में एनआरएलएम को यानी नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन नाम को चेंज किया गया और इसमें डे और जोड़ दिया गया। तो अब डे का मतलब हुआ Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission, day NRLM। और ये कब से हुआ है? 29 मार्च 2016 से। ओके, तो हमें टाइमलाइन समझ में आज आ रही होगी। SGSY स्वर्ण जयंती है ना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को रिप्लेस करके ही पहले नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन बनाया गया 2013 में, और फिर इसी को जो है 2016 में डे एनआरएलएम कर दिया गया, दीनदयाल अंत्योदय योजना नाम में और जोड़ दिया गया एनआरएलएम में। ओके, तो ये इस क्रम में चला है। ऑब्जेक्टिव क्या है? गरीबी घटाना। बेसिकली क्या है ऑब्जेक्टिव? गरीबी घटाना है। डे एनआरएलएम, अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि डे एनआरएलएम किस स्कीम को रिप्लेस करके लाया गया है? तो स्वर्ण जयंती ग्रा-, स्वर्ण जयंती ग्रामीण रोजगार योजना, ये है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना SGSY, ध्यान रखिएगा। ओके, इसीलिए दोबारा रिपीट करवा दिया है। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को रिप्लेस करके एनआरएलएम स्कीम लाई गई है, डे एनआरएलएम। डे एनआरएलएम का ऑब्जेक्टिव क्या है? ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का फॉर प्रमोटिंग पॉवर्टी रिडक्शन, यानी कि गरीबी को घटाने की कोशिश की जाएगी through building strong institution of poor particularly women and enabling the institution to access the range of financial services and livelihood. तो यहाँ पर गरीबी को रिड्यूस किया जाएगा। कैसे किया जाएगा? गरीबों के इंस्टीट्यूशंस बनाए जाएंगे जिन्हें हम सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं, एसएचजी बनाया जाएगा। खास करके वोमेन, लेडीज मतलब औरतों के जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए जाएंगे। और ये सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या करेंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट फाइनेंशियल सर्विसेज हैं उनको एक्सेस कर सकेंगे, लोन ले सकेंगे, पैसे जमा कर सकेंगे। तो इस तरीके से लोगों के जीवन को आसान किया जाएगा। केवल वोमेन एसएचजी को जो है फाइनेंस दिया जाता है डे एनआरएलएम में, ठीक है। एसएचजी में क्या आदमी भी मेंबर हो सकता है? तो yes, can be, can have man as member only if man are elder person, transgender और पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनेगा जिसको हम फाइनेंस देंगे डे एन आर एल एम के तहत, वो वुमेन का होता है पहली बात। इसमें मेन भी शामिल किए सकते हैं, लेकिन कब? जब वो बूढ़े बुजुर्ग हों या ट्रांसजेंडर हों या दिव्यांग व्यक्ति हों, तो उनको हम यहाँ पर जोड़ सकते हैं। मेंबर्स की बात करें सेल्फ हेल्प ग्रुप में, तो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनेगा वोमेन का, उसमें मिनिमम दस, मैक्सिमम बीस परसेंट हो सकते हैं। लेकिन कुछ स्पेशल केस होते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप के, जैसे डिफ़िकल्ट एरिया में, हिल एरिया वगैरह जैसे हो गया, उत्तराखंड आपका हो गया है ना, हिमाचल प्रदेश वगैरह हो गया, या ऐसा सेल्फ हेल्प ग्रुप जिसमें डिसेबल्ड पर्सन आपने शामिल कर रखा है या डिसेबल्ड पर्सनस का ग्रुप है, विकलांग लोगों का ग्रुप है, and group found in remote tribal area, या फिर किसी दूर दूर दराज के आदिवासी इलाके में कोई ग्रुप बन रहा है, तो वहाँ मिनिमम पाँच लोगों से भी सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया जा सकता है। यानी मिनिमम कितने होने चाहिए सेल्फ हेल्प ग्रुप में? दस, मैक्सिमम बीस होने चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होगा, अब सोचिए कि दस विकलांग लोगों को इकट्ठा करके सेल्फ हेल्प ग्रुप अगर आप बनाने के लिए कहा जाए तो भाई दस विकलांग लोग ढूंढना भी आसान काम नहीं होगा। तो ऐसे एरियाज में पाँच, ऐसी सिचुएशन में स्पेशल एसएचजी बोला जाएगा और यहाँ पर पाँच परसेंट भी मिनिमम पाँच लोग हों तो भी एसएचजी बनाई जा सकती है। तो नंबर ऑफ मेंबर्स की बात करें तो दस से बीस मेंबर होने चाहिए जनरली। डिफ़िकल्ट एरिया है या ट्राइबल एरिया में सेल्फ हेल्प ग्रुप बनता है तो पाँच से बीस मेंबर हो सकते हैं। पर्सन विथ डिसेबिलिटी का सेल्फ हेल्प ग्रुप है तो वहाँ पर भी मिनिमम पाँच और मैक्सिमम बीस मेंबर हो सकते हैं। अब ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनता है, इनको ये मतलब थोड़ा सा प्रोडक्शन वगैरह की एक्टिविटी में इन्वॉल्व हों, आगे बढ़ें, अपने जीवन को आसान बनाएं, उसके लिए रिवॉल्विंग फंड प्रोवाइड किया जाता है। क्या प्रोवाइड किया जाता है friends? Revolving fund. Revolving fund क्या होता है समझिए। जैसे मान लीजिए आपने सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया, अब इसमें बारह मेंबर हैं टोटल मिला करके, ठीक है। तो क्या होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस सेल्फ हेल्प ग्रुप को पंद्रह हज़ार रुपये दे देगी, ऐसे ही, जिसको लौटाना उटाना नहीं है। पंद्रह हज़ार रुपये इन मेंबर्स को मिल गए। अब भाई इस पंद्रह हज़ार रुपये का यूज करके ये कोई छोटा मोटा उद्योग काम जो भी कर सकते हैं वो करना चाहें तो कर सकते हैं। अब भले ही ये रकम बहुत बड़ी ना लग रही हो पंद्रह हज़ार, लेकिन आप गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए कि अगर एक लाख एस एच जी बन जाएंगी और हर एक को पंद्रह हज़ार देना होगा तो बहुत बड़ी रकम होती है। और सेल्फ हेल्प ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर देखा जाए तो पंद्रह हज़ार भी कोई छोटी रकम नहीं है, एक ठीक ठाक रकम है, छोटा मोटा काम किया जा सकता है। तो डे एन आर एल में एक एक मुश्त जो है पैसा दिया जाता है, उसे ही हम रिवॉल्विंग फंड बोलते हैं। ओके, मिनिमम दस हज़ार रुपये गवर्नमेंट देती है और मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये देती है गवर्नमेंट रिवॉल्विंग फंड के तौर पर। अब रिवॉल्विंग फंड तभी दिया जाएगा जब सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है कम से कम पिछले तीन से छः महीने एग्जिस्टेंस में हो, यानी पिछले तीन से छः महीने से सेल्फ हेल्प ग्रुप बना हुआ हो। आज ही आपने एस एच जी बनाया और आज ही आप रिवॉल्विंग फंड चाहते हैं, वो नहीं हो पाएगा। साथ ही साथ सेल्फ हेल्प ग्रुप को चाहिए कि वो जो है फॉलो करें norms of goods S H G.
that is they follow Panchsutra. तो एक अच्छे सेल्फ हेल्प ग्रुप के जो नियम होते हैं उन्हें हम पंचसूत्र कहते हैं फ्रेंड्स। क्या बोलते हैं? पंचसूत्र। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, देखिए सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे। रिवॉल्विंग फंड पूछा जा सकता है आपसे, कितना होता है मिनिमम, मैक्सिमम कितना होता है। एक गुड एस एच जी के एक नॉर्म्स क्या हैं, उनका क्या नाम है, तो गुड एस एच जी के जो मतलब जो है नॉर्म्स हैं वो है पंचसूत्रा। और पंचसूत्रा का मतलब होता है ये पांच चीज़ें होती हैं इसमें। रेगुलर मीटिंग होनी चाहिए सेल्फ हेल्प ग्रुप की, रेगुलर सेविंग होनी चाहिए, लोग बराबर पैसे बचाएं, रेगुलर इंटरनल लेंडिंग होनी चाहिए, आपस में लोन दिया जाना चाहिए, रेगुलर रिकवरी होनी चाहिए, जो लोन दिया उसकी रिकवरी होनी चाहिए, और साथ ही साथ में बुक भी सेल्फ हेल्प ग्रुप की प्रॉपर मेंटेन होनी चाहिए। देखिए सेल्फ हेल्प ग्रुप का थोड़ा सा एक जिक्र मैं यहाँ पर कर दूँ ना तो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएंगी। मान लीजिए ये सेल्फ हेल्प ग्रुप है, ठीक है, मैं मान लेता हूँ इसमें चार तीन सात दो नौ एक दस लोग हैं सब मिला करके। होता क्या है फ्रेंड्स कि ये सभी सेल्फ हेल्प ग्रुप के मेंबर्स मान लीजिए ये ये तय हुआ कि दो सौ रुपये हर महीने हम लोग जमा करेंगे, तो अगर दो सौ रुपये हर कोई जमा करेगा हर महीने तो दस लोग हैं तो हर महीने दो हज़ार रुपये जमा होनी स्टार्ट हो जाती है। बारह महीनों में ये रकम मिल करके चौबीस हज़ार रुपये के आसपास पहुंच जाती है। गवर्नमेंट ने भी मान लीजिए रिवॉल्विंग फंड भी दे दिया इसी बीच में पंद्रह हज़ार रुपये का, तो ये आपका पच्चीस पाँच तीस दस चालीस लगभग चालीस हज़ार रुपये के आसपास आपके पास इकट्ठा हो गया। अब ये चालीस हज़ार रुपये किसी एक व्यक्ति को या दो लोगों को बीस बीस हज़ार रुपये करके आपस में ही लोन भी बांट दिया जाता है। ये लोग लोन लेते हैं, उससे अपना बिजनेस करते हैं छोटा मोटा, और उससे जो पैसा आता है उसको वापस इसी आ, मतलब सेल्फ हेल्प ग्रुप को ही लौटाते रहते हैं। तो आप अगर देखो तो रेगुलर सेविंग हो रही, दो सौ रुपये हर कोई जमा कर रहा है हर महीने, रेगुलर सेविंग हो गई। इंटरनल लेंडिंग जो चालीस हज़ार रुपये इकट्ठा हुए किसी को लोन दे दिया हमने, अब जो लोन दिया है उसकी रिकवरी भी हम करेंगे, तो रेगुलर रिकवरी मीटिंग भी होनी चाहिए भाई, सेल्फ हेल्प ग्रुप के लोगों की आपस में मीटिंग होनी चाहिए हर महीने हर हफ्ते जैसा भी ज़रूरत हो, और साथ ही साथ में जो भी पैसे की लेन देन हो रही है उसका प्रॉपर हिसाब मेंटेन होना चाहिए। तो ये चीज़ें अगर करते हैं तो उसे हम बोलते हैं कि एक अच्छा है सेल्फ हेल्प ग्रुप ये है, और इसे ही हम पंचसूत्र ऑफ एस एच जी भी बोलते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं अगर हम, उससे पहले ये ज़रा एक बार इसको रिव्यू कर लिया जाए, ठीक है। तो इसमें फ्रेंड्स हमने देखा डे एन आर एल एम में तो सबसे पहले स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना थी, उसका नाम चेंज करके एन आर एल एम किया गया, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन किया गया एक अप्रैल 2013 को, और बाद में 29 मार्च 2016 को इसी का नाम बदल करके डे एन आर एल एम यानी Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission कर दिया गया। उद्देश्य क्या है? गरीबी को घटाना है। गरीबी घटाएंगे कैसे? इंस्टीट्यूशंस बना करके, गरीबों का एक समूह बना करके, जिसे सेल्फ हेल्प ग्रुप बोलते हैं, खास करके औरतों का, ठीक है, और उनको different different financial services provide करके हम आ, गरीबी को रिड्यूस करना चाहते हैं। यहाँ सिर्फ वोमेन एस एच जी को फाइनेंस मिलता है, मेन भी मेंबर हो सकते हैं, लेकिन वो या तो ओल्ड होनी चाहिए या ट्रांसजेंडर होनी चाहिए या दिव्यांग व्यक्ति होना चाहिए। मिनिमम दस लोग, मैक्सिमम बीस लोग अलाउ होते हैं नॉर्मल एसएचजी में। अगर डिफ़िकल्ट एरिया या ट्राइबल एरिया में एसएचजी बनती है तो मिनिमम पाँच लोग से भी काम चल जाता है और पर्सन विद डिसेबिलिटी का अगर एसएचजी है तो उसमें भी मिनिमम पाँच लोगों से काम चल जाता है। गवर्नमेंट एक सहायता देती है फंड के तौर पर, जिसे हम रिवॉल्विंग फंड बोलते हैं। ये मिनिमम दस हज़ार होता है, मैक्सिमम पंद्रह हज़ार होता है, लेकिन ये सभी को नहीं मिलता है, ये उन्हीं सेल्फ हेल्प ग्रुप को मिलेगा। पहला, जो कि पिछले तीन महीने या छः महीने से एग्जिस्टेंस में हो, सेल्फ हेल्प ग्रुप बना हुआ हो, तुरंत के बने एसएचजी को नहीं मिलेगा। और दूसरा, जो एसएचजी है वो पंचसूत्र का पालन करता हो। एक अच्छे एसएचजी होने के लिए जो नियम है उसे पंचसूत्र बोलते हैं, और पंचसूत्र का पालन करने वाला सेल्फ हेल्प ग्रुप होना चाहिए। पंचसूत्र आप एसएचजी में अगर बात करें तो regular meeting, regular saving, regular internal lending, regular recovery and maintenance of proper book of account. तो ये सारी चीज़ें पंचसूत्र ऑफ एसएचजी में आती हैं। अगर हम बात करें इंटरेस्ट सबवेंशन की, यानी सब्सिडी की बात करें, तो अप टू तीन लाख रुपए तक का लोन सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जाता है। लोन सीसी के रूप में, ओडी के रूप में या सीसी प्लस ओडी दोनों रूप में दिया जा सकता है। किसी भी तरीके से लोन लिया जा सकता है। ओके, सीसी कैश क्रेडिट होता है, ओडी ओवरड्राफ्ट होता है। तो तीन लाख रुपए तक का लोन फ्रेंड्स सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जाता है। उसके बाद में जो गवर्नमेंट, मतलब जो बैंक मान लो ग्यारह परसेंट चार्ज करता है और सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर हम गवर्नमेंट बोलती है कि हम आपको लोन देंगे, तो ये जो डिफरेंस है चार परसेंट का, ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बैंक को रिटर्न करती है। तो difference between interest normally charge by bank and seven percent will be paid by government to bank. ठीक है, तो जितना भी यानी कि बैंक जितना चार्ज करेगा और सात परसेंट के बीच का जो डिफरेंस होगा उसको बैंक को पे कर दिया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा। मैक्सिमम बैंक जो है साढ़े पाँच परसेंट तक रिटर्न ले सकता है, यानी कि मैक्सिमम मान लीजिए बैंक चार्ज करता है पंद्रह परसेंट, तो सात परसेंट हो गया। ठीक है, सात परसेंट गवर्नमेंट कहती है हम हम चार्ज करेंगे लोन पे, और बैंक चार्ज कर रहा है पंद्रह परसेंट, तो कितने का गैप हो गया, आठ परसेंट का। तो क्या आठ परसेंट गवर्नमेंट लौटा देगी? नहीं, मैक्सिमम साढ़े पाँच परसेंट लौटाएगी गवर्नमेंट, ये कहा जा रहा है। ओके, मैक्सिमम साढ़े पाँच परसेंट गवर्नमेंट जो है बैंक को लौटाती है। Additional interest subvention of three percent is also available. तीन परसेंट का और फ़ायदा दिया जाता है सेल्फ हेल्प ग्रुप को अगर वो टाइमली जो है रिपेमेंट कर देते हैं। ठीक है, तो सात परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जा रहा था, लेकिन अगर टाइमली पेमेंट कर दी गई तो तीन परसेंट का और रिबेट दिया गया, तो ओवरऑल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने का पड़ा, केवल चार परसेंट का पड़ता है। तो ऐसे में टाइमली रिपेमेंट इंपॉर्टेंट हो जाती है। बात करते हैं बैंक के रोल की, तो opening of bank account, K Y C verification of only the office bearer service sufficient for opening of saving bank account. तो बैंकों को सेल्फ हेल्प ग्रुप का अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। उसके लिए जो केवाईसी करनी होती है वो सिर्फ ऑफिस बेयरर की करनी होती है। मान लीजिए किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप में 20 मेंबर हैं तो 20 मेंबर में से जैसे बोलते नहीं कि हेड हो गए, किसी को आपने हेड बना दिया, किसी को सेक्रेटरी बना दिया, किसी को कोषाध्यक्ष बना दिया, इस तरीके से जो ऑफिस बियरर हैं इन्हीं लोगों की केवाईसी करने की ज़रूरत होती है, सबकी केवाईसी करने की ज़रूरत नहीं होती है। Bank should not insist on PAN number of SHG at the time of opening of account or transaction and may accept declaration form 60 as may be required. तो बैंक को चाहिए कि जब भी आप अकाउंट ओपन कर रहे हो तो उस समय पैन नंबर ना मांगे, जिद ना करे कि नहीं सेल्फ हेल्प ग्रुप का पैन नंबर दीजिए। ओके, फॉर्म 60 भी एक्सेप्टेबल होता है। Okay, business correspondent deployed by bank may also be authorise to open bank saving bank account of SHG. जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं उनका सेविंग अकाउंट खोलने के लिए जो बिजनेस करस्पॉन्डेंट जो हमारे बैंकों के बीसी होते हैं उनको भी अथॉरिटी दी जानी चाहिए। बैंक फाइनेंस के लिए कंडीशंस क्या क्या होती हैं, यानी किस केस में बैंक लोन देगा, तो SHG should be in active existence at least since the last six month as per the book of account of SHG, not from the date of opening of saving bank account. तो सेल्फ हेल्प ग्रुप पिछले छः महीने से मौजूद रहना चाहिए, और छः महीने कब से, जब से सेल एस एच जी बना है। जब एस एच जी बनेगा तो उसकी बुक ऑफ अकाउंट बनेगी, यानी उसकी लेखा जोखा की जो बुक बनेगी उसमें उसके हिसाब से पिछले छः महीने से सेल्फ हेल्प ग्रुप बना हुआ होना चाहिए। जिस डेट को अकाउंट खुला है उससे मतलब नहीं होता है। अकाउंट मान ली मान लीजिए एस एच जी बना जो है जनवरी में और अकाउंट आपने जुलाई में खुलवाया तो जुलाई से छः महीने नहीं काउंट किया जाएगा, जनवरी में जब आपका एस एच जी बना है उससे छः महीने हम काउंट करते हैं। S H G should be practising Panchsutra, यानी कि एस एच जी को चाहिए कि वो पंचसूत्र का पालन करे। एक अच्छे एस एच जी होने के जो नियम होते हैं, पंचसूत्र होता है और उसका पालन किया जाना चाहिए, जिसमें आपका पांच चीज़ें, रेगुलरली मीटिंग करिए, रेगुलरली सेविंग करिए, रेगुलरली लोन दीजिए, टाइमली रीपेमेंट लीजिए और अपनी बुक ऑफ अकाउंट को अप टू डेट रखिए। उसके अलावा एग्जिस्टिंग डिफंक्ट एसएचजी, यानी कि कोई एसएचजी है जो पहले से मौजूद तो थी लेकिन डिफंक्ट कर गई थी, यानी कि उसने काम करना बंद कर दिया था, तो उसको भी हम लोन दे देंगे, बशर्ते कि पिछले कम से कम तीन महीने से उसे जो है एक्टिवली जो है मतलब उसे रिवाइव किया जाए और कंटिन्यूसली वो एक्टिव हो पिछले तीन महीनों से। यानी कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप था वो दो साल तक चला, उसके बाद में टूट गया या बंद हो गया, ठीक है, तो अगर वो पिछले तीन महीने से एक्टिव है तो उसको भी लोन दिया जा सकता है। ओके, तो ये हो गई फ्रेंड्स कि क्या कंडीशंस होती हैं कि बैंक जो है उनको लोन दे सकता है। ठीक है, लोन अमाउंट की अगर हम बात करें तो under DAY NRLM the multiple doses of assistance is provided to SHG. तो सेल्फ हेल्प ग्रुप को क्या है कि डे एनआरएलएम स्कीम में मल्टीपल डोजेज में लोन दिया जाता है। एक बार में सारा का सारा आप आए और आपको छः लाख रुपए का लोन नहीं दिया जाता है फ्रेंड्स। ओके, एक बार लोन दिया गया, आपने लौटाया, फिर दोबारा लोन दिया गया, फिर लौटाया, दोबारा और ज़्यादा लोन दिया गया, फिर लौटाया, इस तरीके से ये काम चलता है। This would means assisting an SHG over a period of time. तो इसमें हम क्या है कि समय के साथ अपने सेल्फ हेल्प ग्रुप को समय के साथ मदद करते रहते हैं through repeated doses of credit, मतलब बार बार हम लोन की डोज दे रहे हैं to enable them to access higher amount of credit for taking up sustainable livelihood and improve the quality of life. तो इससे क्या है कि ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा अमाउंट का क्रेडिट उनको धीरे धीरे अवेलेबल हो जाता है। एस एच जी चाहें तो लोन टर्म लोन, मतलब जो लोन है क्रेडिट है वो टर्म लोन के तौर पर ले सकते हैं, या सीसी कैश क्रेडिट के रूप में ले सकते हैं, या दोनों ले सकते हैं एज पर their need. ठीक है, कैश क्रेडिट सीसी लिमिट जो होती है वो कम से कम छः लाख रुपए की और कम से कम तीन साल के लिए सैंक्शन की जाती है विथ ईयरली ड्राइंग पावर। उसमें ड्राइंग पावर ईयरली डिसाइड की जाती है और ड्राइंग पावर क्या होगी उसके लिए पूरा चार्ट दे रखा है फ्रेंड्स। ओके, मतलब मैक्सिमम कितना हो सकता है लोन, तो सीसी की जो मैक्सिमम लिमिट है वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब मिनिमम छः लाख रुपए दिए जाने चाहिए लोन के तौर पर, और कम से कम तीन साल के लिए इन्हें लोन दिया जाना चाहिए। किसको? सेल्फ हेल्प ग्रुप को, अगर सीसी आप सैंक्शन कर रहे हैं। Okay, the drawing power may be enhanced annually based on the repayment performance of the self help group. अब जो मतलब यहाँ पर लोन आपको इतना देना है, लेकिन उसमें ड्राइंग पावर का कॉन्सेप्ट आने लगा रखा है, और ड्राइंग पावर आपकी बढ़ाई जाती है कैसे, जिस हिसाब से आप रीपेमेंट करते हैं उसी के आधार पर। अब देखिए ये चाहे डोजेज कह लीजिए, चाहे स्टेजेज कह लीजिए, चाहे इंस्टॉलमेंट कह लीजिए, जैसे भी आप कहना चाहें कह सकते हैं। तो डोजेज कह सकते हैं या स्टेजेज, तो stage one, stage two, stage three, stage four भी कह सकते हैं, dose one, dose two, dose three, dose four भी कह सकते हैं। ओके, तो देखिए मान लीजिए चाहे सीसी दे रहे हों, चाहे टर्म लोन दे रहे हों, चाहे जो भी आप चीज़ दे रहे हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितना भी इन्होंने बचाया हुआ है पैसा, ठीक है, जितनी भी इनकी पूंजी है उसका छः गुना या डेढ़ लाख रुपए। पहले फ्रेंड्स ये एक लाख था, बढ़ गया है, डेढ़ लाख रुपए हो गया है। जो भी ज़्यादा हो उतना लोन दिया जाता है पहली डोज में, जिसकी रीपेमेंट चौबीस से छत्तीस महीने में करनी होती है। मेरी बात समझ गए? पहली डोज यानी पहली बार जब सेल्फ हेल्प ग्रुप को लोन दिया जाएगा तो जितना इन्होंने मान लो कि पूंजी बीस हज़ार रुपये बचाई हुई है, तो बीस हज़ार रुपये का छः गुना हो गया एक लाख बीस हज़ार रुपये। अब एक लाख बीस हज़ार रुपये या डेढ़ लाख रुपये, इसमें जो भी ज़्यादा हो, तो क्लियर सी बात है डेढ़ लाख रुपए ज़्यादा है, तो हम डेढ़ लाख रुपए का लोन इनको पहली डोज में सैंक्शन कर देंगे, जिसको इन्हें दो साल से तीन साल में लौटाना होगा। डोज टू में आते हैं तो डोज टू में जितना भी इन्होंने कर्पस का मतलब होता है मूल पूंजी फ्रेंड्स, ओके, जितना भी पूंजी बचाई हुई उसका आठ गुना या तीन लाख रुपए जो भी ज़्यादा हो, चाहे आठ गुना ज़्यादा हो चाहे तीन लाख रुपए ज़्यादा हो, वो दे दिया जाएगा कितने में, छत्तीस से अड़तालीस महीने में इन्हें लौटाना होगा। तीसरी डोज में हम छः लाख रुपए देते हैं, जो कि अड़तालीस से साठ महीने में लौटाना होता है। और चौथी डोज में हम छः लाख रुपए से ज़्यादा भी दे सकते हैं, दस लाख बीस लाख भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जिसको इन्हें साठ से चौरासी महीनों के अंदर लौटाना होता है। फ्रेंड्स, ये टेबल आपसे पूछी जाती है, लिहाजा ध्यान रखना आवश्यक होता है। सिक्योरिटी अगर मा-, और मार्जिन की बात करें फ्रेंड, तो अप टू दस लाख रुपए तक के लोन में ना तो कोई कोलेटरल मांगा जाएगा, ना ही कोई मार्जिन मांगा जाएगा, ना ही जो, अ, एस एच जी का जो, अ, सेविंग अकाउंट है उसमें कोई लियन मार्क की जाएगी, और ना ही लोन देते समय किसी तरीके कोई डिपॉजिट, कोई एफ डी वगैरह भी मांगी जाएगी। तो दस लाख रुपए तक का कुछ नहीं मांगा जाता है। ओके, अब इसमें गाइडलाइन में थोड़ा चेंजेज हैं फ्रेंड्स। अब क्या है कि दस लाख से बीस लाख रुपए तक, यानी अब अगर मैं यहाँ पर कहूँ नए टर्म में तो बीस लाख रुपए तक, अप टू ट्वेंटी लाख मैं बात कर रहा हूँ, जैसे यहाँ लोन अप टू टेन लाख कीजिएगा, आप ट्वेंटी लाख कर दीजिए, ना तो कोई कोलेटरल मांगा जाएगा, ना ही कोई लियन मार्क किया जाएगा, ना ही कोई डिपॉजिट मांगा जाएगा, लेकिन मार्जिन मांगने लगते हैं फ्रेंड्स। ओके, ये चेंजेस है। दस लाख रुपए तक जो लिखा है यही रखेंगे, यानी दस लाख रुपए तक कोई कोलेटरल चाहिए नहीं, कोई मार्जिन चाहिए नहीं चाहिए, कोई लियन मार्क किया जाएगा नहीं किया जाएगा। लेकिन यदि लोन दस लाख से ऊपर का है और बीस लाख रुपए तक का है, कोई कोलेटरल नहीं मांगा जाएगा, कोई लियन नहीं मार्क किया जाएगा, लेकिन दस परसेंट, ज़्यादा से ज़्यादा दस परसेंट का मार्जिन मांग ले, मांग लेते हैं फ्रेंड्स। ओके, दस लाख से ज़्यादा और बीस लाख रुपए तक के लोन में दस परसेंट, मैक्सिमम दस परसेंट का मार्जिन बैंक मांग सकता है। थोड़ा ध्यान रखिएगा। किसी ने लिखा था कमेंट में कि सर बीस लाख रुपए तक अभी कोई मार्जिन नहीं है, तो वो गलत है फ्रेंड्स। आरबीआई के सर्कुलर के हिसाब से, लेटेस्ट सर्कुलर के हिसाब से गाइडलाइन यही है कि दस लाख से ज़्यादा का लोन है और बीस लाख रुपए तक का लोन है तो ज़्यादा से ज़्यादा दस परसेंट का मार्जिन आप मांग सकते हैं, और दस लाख रुपए तक का लोन है तो कोई मार्जिन नहीं है, जीरो परसेंट मार्जिन की ज़रूरत होती है। मार्जिन का मतलब आप समझते ही होंगे। मान लीजिए आपको एक लाख रुपए के लोन चाहिए और बैंक ने कहा कि दस परसेंट मार्जिन लगेगा, तो इसका मतलब हुआ कि एक लाख रुपए का दस परसेंट यानी दस हज़ार रुपये आप खुद से व्यवस्था करेंगे और बैंक आपको नब्बे हज़ार रुपये लोन देगा। आपको ज़रूरत कितने की थी? एक लाख रुपए की। दिया कितना बैंक ने? नब्बे हज़ार रुपये। क्यों दिया? क्योंकि बैंक ने मार्जिन मनी का कॉन्सेप्ट लगाया हुआ है कि दस परसेंट आप खुद व्यवस्था करिए। इसीलिए कई बार बैंकर्स फंस जाता है। क्यों फंस जाता है? जब आपको हाउसिंग लोन लेना होता है ना, वहाँ पर पता चलता है कि पंद्रह परसेंट का मार्जिन है। अब आप सोचिए कि पंद्रह परसेंट, आप साठ लाख का घर खरीद रहे हों तो पंद्रह परसेंट मतलब समझते हैं नौ लाख रुपए हो गए। नौ लाख रुपए अरेंज करना इज़ not easy है ना, क्योंकि हम अगर अरेंज कर पाते तो साठ लाख का लोन क्यों लेते, है ना। तो इस वजह से ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है, बट फिर भी अब है तो कॉन्सेप्ट है ही। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम होती है कि जो जैसे साठ लाख का आप घर खरीदोगे फ्रेंड्स या फ्लैट खरीदोगे ना, तो वहाँ जो बिल्डर होगा वो बोलेगा कि सर जो है हम सारा कुछ वाइट में नहीं लेंगे, हमको जो है कैश दीजिए, है ना, हमको बारह लाख रुपए पंद्रह लाख रुपए कैश दीजिए, पैंतालीस लाख रुपए मैं आपसे एक मतलब आपके खाते से ले लूँगा, लेकिन पंद्रह लाख नकद लाइए। अब पंद्रह लाख लाना भी अपने आप में एक चैलेंज होता है, है ना, क्योंकि हमने तो लोन करवा रखा है, पंद्रह लाख रुपए लाएंगे कहाँ से।
इसीलिए कई बार जो है आदमी या बैंकर लोन मतलब घर भी नहीं खरीद पाता है या फिर घर नहीं बनवा पाता है। The entire loan would be eligible to be coverage under credit guarantee fund for micro units. उसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि जो 10 लाख से 20 लाख रुपए तक का लोन है इसको आप सी जी एफ एम यू में ज़रूर कवर करवाएं। 10 लाख तक के लोन में ऐसी कोई गाइडलाइन नहीं है, लेकिन 10 लाख से 20 लाख रुपए के लोन में हम कोई कोलेटरल तो नहीं मांग रहे हैं, कोई लियन तो नहीं मांग कर रहे हैं, लेकिन आपको इसे सी जी एफ एम यू यानी credit guarantee fund for micro units में कवरेज करवाना ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, आगे फिर कुछ जनरल सी गाइडलाइंस हैं उसकी हम बात करेंगे, लेकिन उसके पहले बात कर लेते हैं। मेरे ख्याल से हमने यहाँ तक बात कर ली थी इंटरेस्ट सबवेंशन से। तो इसमें फ्रेंड्स हमने देखा कि 3 लाख रुपए तक के लोन पर मतलब हमें जो है सब्सिडी मिलती है एक तरीके से, 7% पर ये लोन मिलता है। 3 लाख रुपए तक का आप लोन लेंगे तो वो 7% रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मिलेगा। लोन आप सीसी के तौर पर, ओडी के तौर पर, है ना, या सीसी प्लस ओडी दोनों के रूप में ले सकते हैं। जो 7% और बैंक के द्वारा जो लोन मतलब इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है उसके बीच का जो डिफरेंस होता है उसे गवर्नमेंट पे करती है बैंक को, और गवर्नमेंट मैक्सिमम 5.5% बैंक को पे करना चाहती है। अगर आप टाइमली रीपेमेंट करते हैं, एसएचजी द्वारा टाइमली रीपेमेंट की जाती है तो 3% का फर्दर जो है छूट मिलती है, इन्वेंशन मिल मतलब जो है इंटरेस्ट सबवेंशन मिलता है। तो ये कुल मिला करके ओवरऑल 4% रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन मिल जाता है। बैंकों को जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप का अकाउंट ओपन कर देना चाहिए, उसके लिए केवाईसी केवल ऑफिस बियरर का किया जाना चाहिए। ओके, उसके बाद में पैन नंबर ज़रूरी नहीं होना चाहिए, मतलब जब आप अकाउंट ओपन करें उस समय आवश्यक तौर पर पैन नंबर ना मांगे, फॉर्म 60 से काम चला लें, बाद में मांग सकते हैं। जो बीसी होते हैं वो भी बैंक को मतलब सेल्फ हेल्प ग्रुप के सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप को फाइनेंस मिलेगा, लेकिन उसके लिए कुछ कंडीशन होती हैं। पहला, पिछले 6 महीने से एसएचजी जो है एग्जिस्टेंस में रहना चाहिए as per book of account of self help group. उसके बाद में सेल्फ हेल्प ग्रुप को चाहिए कि वो पंचसूत्र को प्रैक्टिस करे। पंचसूत्र में आपका regular meeting, regular saving, regular lending, timely repayment, up to date book of accounts होना चाहिए। उसके अलावा कोई सेल्फ हेल्प ग्रुप है जो कि डिफंक्ट हो गया है, नॉन फंक्शनल हो गया था, पहले से बना एग्जिस्टिंग था लेकिन नॉन फंक्शनल हो गया था, तो उसको भी लोन दिया जा सकता है, लेकिन वो कम से कम पिछले 3 महीनों से रिवाइव्ड और कंटिन्यू वर्किंग होना चाहिए। लोन अमाउंट की अगर हम बात करें तो इसमें मल्टीपल डोजेज में, मल्टीपल स्टेजेज में लोन दिया जाता है। इससे क्या किया जाता है कि over the period of time आपको हेल्प दी जाती है। ठीक है, यहाँ पर आप लोन टर्म लोन के तौर पर कैश क्रेडिट के रूप में ले सकते हैं। मिनिमम 6 लाख रुपए का और मिनिमम 3 साल के लिए लोन दिया जाता है यहाँ पर सीसी के रूप में। ईयरली ड्राइंग पावर होती है, यानी कि ड्राइंग पावर को धीरे धीरे बढ़ाया जाता है। ओके, स्टेजेस में इसको बढ़ाया जाता है। इसमें हमने बताया आपको डोजेज या स्टेजेस की बात करें तो पहली डोज में, पहले स्टेज में जितना भी इनकी पूंजी है उसका छः गुना या डेढ़ लाख रुपए जो भी ज़्यादा हो। दूसरी डोज में आठ गुना पूंजी का या तीन लाख रुपए जो भी ज़्यादा हो। तीसरी डोज में छः लाख रुपए, चौथी डोज में छः लाख से भी अधिक लोन दिया जाता है और इनको रिफंड रीपेमेंट करने की ये आपको टाइमलाइन दे रखी है फ्रेंड्स। ओके, तो छः गुना या डेढ़ लाख रुपए दो साल से तीन साल तक, है ना, तीन लाख रुपए या आठ गुना तीन साल से चार साल, ये चार साल से पाँच साल, ये पाँच साल से सात साल, है ना, फाइव टू सेवन ईयर में आपको रिटर्न करना होता है। अगर हम मार्जिन और सिक्योरिटी की बात करें तो दस लाख रुपए तक का लोन में ना तो कोई कोलेट्रल है, ना ही कोई मार्जिन है, ना ही अकाउंट में कोई लियन मार्क किया जाता है, ना ही कोई एफडी मांगी जाती है। अगर दस लाख रुपए से ज़्यादा का लोन है और बीस लाख रुपए तक का लोन है तो कोई कोलेट्रल नहीं मांगा जाएगा, कोई लियन नहीं मार्क किया जाएगा अकाउंट में, लेकिन जो आपका लोन है उसको सी जी एफ एम यू से कवरेज मिलना चाहिए, यानी कि credit guarantee fund for micro units के तहत ये कवर होना चाहिए। क्योंकि भाई दस लाख से बीस लाख के लोन पर कोई कोलेट्रल, कोई चीज़ बंधक नहीं रखी, कोई गिरवी नहीं रखी है, तो पैसा कहाँ से रिकवर होगा? सी जी एफ एम यू से होगा। यहाँ पर अगर दस लाख से ज़्यादा और बीस लाख रुपए तक का लोन है तो वहाँ पर दस परसेंट का मार्जिन मांगा जाता है। ठीक है, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं रूरल बैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो S L B C, D C C, B L B C, इन फोरम्स का क्या रोल रहता है किसमें, आपका डे एन आर एल स्कीम में। S L B C shall constitute a sub committee on S H G bank linkage. तो एस एल बी सी यानी स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी होता है फ्रेंड। एस एल बी सी की हम बात कर रहे हैं कि एस एल बी सी क्या करेगा, तो एस एल बी सी को चाहिए कि एक सब कमेटी बना दे, किसके लिए, सेल्फ हेल्प ग्रुप और बैंक लिंकेज के लिए, यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप और बैंक के बीच में एक लिंकिंग होनी चाहिए, उसके लिए एक सब कमेटी बनाया जाएगा। इस सब कमेटी में कहाँ से मेंबर्स होंगे, उस राज्य के जितने भी बैंक हैं उनके members, reserve bank of India से, नाबार्ड से, स्टेट रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट वगैरह के रिप्रेजेंटेटिव होने चाहिए इस सब कमेटी में। ओके, उसके बाद में the sub committee shall discuss specific agenda of review, implementation and monitoring of self help group bank linkage and issue constraint in achievement of credit target. इस कमेटी का काम क्या होगा कि वो डिस्कस करेगा, स्पेसिफिक एजेंडा बनाएगा किस चीज़ का, कि कैसे हम रिव्यू करेंगे, कैसे हम इम्प्लीमेंट करेंगे, कैसे हम मॉनिटरिंग करेंगे किस चीज़ की, S H G bank linkage programme को। साथ ही साथ में क्या इशू और कंस्ट्रेंट्स हम फेस कर रहे हैं अपने क्रेडिट टारगेट को अचीव करने में। The decision of S L B C should be derived from the analysis of report of sub committee. तो एस एल बी सी के जो डिसीजंस होंगे, जो निर्णय होंगे, वो कहाँ से निकलेंगे, ये जो सब कमेटी हमने बनाई हुई है उस सब कमेटी की रिपोर्ट को देख करके उसी के एनालिसिस करके ही एस एल बी सी अपना डिसीजन लेगी। फिर डी सी सी का क्या रोल रहेगा, district consultative committee D C C का रोल क्या रहेगा, D C C shall regularly monitor and monitor the flow of credit to S H G at district level and resolve issues that Constrain the flow of credit to SHG at district level. तो मतलब यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेटिव कमेटी होगी उसका काम क्या होगा, मॉनिटरिंग करने का होगा। रेगुलरली मॉनिटर करेगा किस चीज़ को, कि सेल्फ हेल्प ग्रुप को पर्याप्त लोन मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है। और ये काम चूँकि डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेटिव कमेटी है तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर किया जाएगा। और अगर कोई इशू है, किसी तरीके कोई बाधा है, तो उसको रिजॉल्व करने में भी डीसीसी मदद करेगी। The committee should have participation of LDMs, है ना, लीड डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स होते हैं आपके, AGMs of NABARD, district coordinators of bank and representative of DNRLM, office bearer of SHG federation. तो इस जो ये कमेटी बनेगी आपके डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेटिव कमेटी, इसमें कहाँ कहाँ से लोग रहेंगे, एलडीएम्स रहेंगे, नाबार्ड के एजीएम्स रहेंगे, बैंकों के जो डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स होते हैं वो रहेंगे, डे एनआरएलएम के स्टाफ मेंबर वगैरह होंगे, साथ ही साथ में सेल्फ हेल्प ग्रुप के जो फेडरेशन है उसके ऑफिस बेयरर वगैरह भी इसके मेंबर्स होते हैं। बीएलबीसी क्या करेगी, ब्लॉक लेवल बैंकर्स कमेटी का रोल क्या होगा, BLBC shall take up issue of SHG bank linkage at block level. ठीक है, तो यानी कहने का मतलब जो इशूज हो रहे थे, इशू रिजॉल्व करने का काम डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कौन कर रहा था, डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेटिव कमेटी कर रही थी। वही अगर ब्लॉक लेवल पर कोई इशू हो रहा है एसएचजी बैंक लिंकेज प्रोग्राम में, तो वो बीएलबीसी की जिम्मेदारी होगी उसको रिजॉल्व करवाना। In this committee the SHG federation of SHG should be included as member to raise their voice in the forum. अब ये जो कमेटी रहेगी बीएलबीसी की, उसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप के जो यूनियन वगैरह हैं उनके मेंबर्स को इंक्लूड किया जाना चाहिए ताकि वो इस फोरम में अपनी आवाज़ को, अपनी बात को रख सकें। Branch wise status of SHG credit shall be monitored at BLBC. तो बीएलबीसी को चाहिए कि branch wise self help group में कितना क्रेडिट दिया गया है उसकी मॉनिटरिंग की जानी चाहिए। किसके द्वारा, बीएलबीसी के द्वारा की जानी चाहिए। बात करें रिपोर्टिंग प्रोसीजर की, तो ये तो था कि मतलब बीएलबीसी और ये लोग करेंगे क्या। अब रिपोर्टिंग की अगर हम बात करें, रिपोर्टिंग टू एलडीएम्स, है ना, लीड डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स, तो लीड डिस्ट्रिक्ट मैनेजर्स को रिपोर्टिंग की जाती है। The branches may furnish the progress report and delinquency report achieved under various activity of day NRLM in prescribed format every month for onward submission to special steering committee, sub committee constituted by SLBC. तो ब्रांचेज को चाहिए कि वो जो है, जो भी प्रोग्रेस हुई है day N R L M scheme में या किसी तरीके की कोई लापरवाही हुई है उसकी रिपोर्ट को प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में हर महीने सबमिट किया जाना चाहिए। किसके पास में, एलडीएम के पास में। वो एलडीएम किसको सबमिट करेगा इस रिपोर्ट को, जो फर्दर स्टीयरिंग कमेटी वगैरह होती है जिसको एसएलबीसी द्वारा, है ना, स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी जो होती है उस, उसके द्वारा इसे कंस्टिट्यूट किया जाता है।
आरबीआई की reporting, reporting to RBI, bank may give a state wise consolidated report on progress made on day NRLM to RBI NABARD at quarterly intervals. तो बैंकों को चाहिए कि राज्य वाइज कितनी प्रोग्रेस हुई है डे एनआरएलएम स्कीम में, इसकी डिटेल्स आरबीआई और नाबार्ड को हर क्वार्टर में सबमिट की जानी चाहिए। Data may be submitted within a month from the end of concern quarter. जब भी क्वार्टर एंड होता है उसके एक महीने के अंदर अंदर, जून में ख़त्म हुआ तो जुलाई के, है ना, दिसंबर में ख़त्म हुआ तो जनवरी तक डेटा सबमिट हो जाना चाहिए। L V R returns, it means lead bank return होता है। एल वी आर का मतलब होता है friends lead bank return. Existing procedure of submitting L V R return to be continued duly furnishing the correct code. मतलब कहना है कि जो पहले से लीड बैंक रिटर्न का जो कॉन्सेप्ट चला आ रहा था वो पहले से जो चला आ रहा था वही चलता रहेगा, उसको बंद करने की हमें ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो ये कुछ और बातें हो गई फ्रेंड जो है, मतलब यहाँ तक फ्रेंड जो हमने पढ़ा था ना, ये 10 लाख 20 लाख, ये आपका डे एनआरएलएम स्कीम के बारे में था, उसके फीचर्स के बारे में था। और ये किस बारे में है कि मतलब जो हमारी एजेंसीज हैं उनका क्या रोल है डे एनआरएलएम में, उसके बारे में है। तो इसमें हमने SLBC state level bankers committee के रोल में हमने देखा कि एसएलबीसी को चाहिए कि वो एक सब कमेटी बना दे, किस पे, एसएचजी बैंक लिंकेज पर। ठीक है, इस कमेटी में जो मेंबर होंगे वो सभी बैंकों, उस राज्य के जितने भी बैंक्स हैं उनके मेंबर्स होंगे, नाबार्ड से लोग होंगे, आरबीआई से लोग होंगे इसमें। ठीक है, उसके बाद में स्टेट रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के लोग होंगे इस कमेटी में। ठीक है, इस कमेटी का काम क्या होगा, एसएचजी बैंक लिंकेज जो प्रोग्राम है उसको रिव्यू कैसे किया जाएगा, उसको इम्प्लीमेंट कैसे, मॉनिटर कैसे किया जाएगा, इस पर एजेंडा बनाना होगा। ठीक है, एसएलबीसी का जो डिसीजन होगा वो ये जो सब कमेटी बनी है उसकी रिपोर्ट की एनालिसिस के आधार पर ही एसएलबीसी अपना डिसीजन देगी। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो इश्यूज होंगे उसको देखने के लिए डिस्ट्रिक्ट कंसल्टेटिव कमेटी डीसीसी बनाई जाएगी। ठीक है, तो डीसीसी को चाहिए कि वो क्रेडिट का जो फ्लो है एसएचजी को उसको रेगुलरली मॉनिटर करे कि हाँ एसएचजी को लोन मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर यह काम करना होगा डीसीसी को, और अगर कोई कंस्ट्रेंट्स है, कोई इशू है तो उसको रिजॉल्व करने की भी जिम्मेदारी डीसीसी की ही होगी। इस कमेटी में एलडीएम्स होंगे, एजीएम नाबार्ड, एजीएम नाबार्ड के एजीएम्स होंगे, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर बैंक के होंगे, उसके बाद में डे एनआरएलएम से रिप्रेजेंटेटिव होंगे, साथ ही साथ सेल्फ हेल्प ग्रुप का अगर कोई फेडरेशन है, कोई यूनियन है तो उसके भी जो मंत्री महामंत्री वगैरह होंगे वो भी इसमें शामिल किए जाएंगे। ब्लॉक लेवल बैंकर्स कमेटी का बीएलबीसी का क्या रोल होगा, तो इनको ब्लॉक स्तर पर जो एसएचजी बैंक लिंकेज से रिलेटेड इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करने की जिम्मेदारी दी जाएगी। इस कमेटी में सेल्फ हेल्प ग्रुप के या सेल्फ हेल्प ग्रुप का जो फेडरेशन है उसके मेंबर्स को इंक्लूड किया जाएगा ताकि फोरम में अपनी आवाज़ को, अपनी बात को रख सकें। उसके बाद में सेल्फ हेल्प ग्रुप की क्रेडिट फ्लो का क्या स्टेटस है, इसकी मॉनिटरिंग ब्रांच वाइज जो है बीएलबीसी द्वारा किया जाना चाहिए, ब्लॉक लेवल बैंकर कमेटी के द्वारा किया जाना चाहिए। रिपोर्टिंग प्रोसीजर की अगर बात करें तो पहला है रिपोर्टिंग टू एलडीएम्स, तो हर महीने है ना हर ब्रांच से डेटा फर्निश किया जाएगा, एलडीएम्स डेटा इकट्ठा करेगा किस बारे में कि कितनी प्रोग्रेस हुई है डे एनआरएलएम में, ठीक है, और इस डेटा को एक स्पेसिफिक फॉर्मेट में स्पेशल स्टीयरिंग कमेटी वगैरह के सामने रखा जाएगा एलडीएम्स के द्वारा। आरबीआई को भी रिपोर्ट किया जाएगा, क्वार्टरली बेसिस पर किया जाएगा। हर एक बैंक अपने स्टेट वाइज हर राज्य में कितनी प्रोग्रेस हुई है डे एनआरएलएम में उसका डेटा आरबीआई और नाबार्ड के सामने रखेगा क्वार्टरली इंटरवल पर, और ये हर क्वार्टर के ख़त्म होने के एक महीने के अंदर अंदर सबमिट किया जाना चाहिए। एलबीआर रिटर्न्स की अगर बात करें तो इसका मतलब होता है lead bank return, okay, LBR lead bank returns होता है। तो जो पहले से एलबीआर सबमिट किया जा रहा था वो एज इट इज़ सबमिट किया जाएगा फ्रेंड्स, ओके। इसी के साथ में ये लेक्चर जो है हमारा डे एनआरएलएम पर ख़त्म होता है friends, okay, thank you so much.